चलिए। बच्चों before I start with this next chapter titled as collection organisation and presentation of data तो मैंने आपको बताया मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट एक सीबीएसई की भी है स्टैट्स की। उसको जब आप देखेंगे ना तो आपको बहुत बड़ा चैप्टर मिलेगा, बहुत बड़ा। सीबीएसई में ये चैप्टर एक्चुअली में पाँच चैप्टर्स में बटा हुआ है, चार पाँच में। तो वैसे तो आपके आईएससी सिलेबस के अकॉर्डिंगली बहुत ज़्यादा इन डेप्थ टेस्टिंग है नहीं but for your research methodology कल को आप पीएचडी करेंगे या पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे या एमबीए करेंगे, वहाँ पे काम आएगा। For your so called CUET children क्योंकि कुछ स्टेट्स में इंडिया में स्टैटिस्टिक्स ट्वेल्थ में भी पढ़ाई जाती है और सीयूईटी मैक्सिमम तो ट्वेल्थ का सिलेबस पूछते हैं ओके तो आपको वहाँ काम आएगा। तो उस प्लेलिस्ट को ज़रूर रेफर करिएगा। मैं चीज़ें डिस्कस करूँगा आपके साथ बट क्योंकि उतना ज़्यादा इन डेप्थ में है नहीं तो I be sticking core to your content but I be discussing those things as well तो और ब्रॉडेंड नॉलेज अगर आपको चाहिए तो आप उस प्लेलिस्ट के वीडियोस को ज़रूर एक्सेस करिएगा, ठीक है? तो हमने दो बातें पढ़ी थी बच्चों स्टैटिस्टिक्स को one in singular sense and other in plural sense ध्यान से सुनिएगा। जब बच्चों हम बात करते हैं collection ऑफ़ Data की तो दो तरह से Data कलेक्ट होता है। One is called as primary collection of data and other is called as secondary collection और Data collection के लिए बहुत ढेर सारे मेथड्स है, बहुत ढेर सारी टेक्निक्स है, बहुत कुछ है बच्चों। काम बहुत करना पड़ता है इसमें। That's why statistics in plural sense refers to what? Collection. Data once collected will now be analyzed, will now be interpreted. And after analysis and before interpretation, आप क्या करेंगे उसको? प्रेजेंट करेंगे। तो ध्यान से मेरी बात सब बच्चे सुनेंगे। सिंगुलर में और प्लूरल में चिल्ड्रन आपको थोड़ी सी सिमिलैरिटी नज़र आ रही होगी। And what is that yes ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, बहुत बच्चों को रहता है धरती पे confusion sir collection of data singular में आएगा कि प्लूरल में? When we are doing its collection it is plural. One it is, once it is got collected, it becomes singular. तो पूरे मोहल्ले में ट्रैवल कर लिया एक एक घर से जाके आपने उनका नाम, पता एज ग्रुप मैरिटल स्टेटस शादी हो चुकी नहीं हो चुकी, कितने बच्चे, सब कुछ पूछ लिया। पाँच हज़ार घर है आपके मोहल्ले में, दस किलोमीटर के अंदर मान लीजिए, पाँच किलोमीटर मान लीजिए, और आपने एक एक घर में जाके Data कलेक्ट किया। This is known as plural but उसके बाद जब वो डायरी में कॉपी में कलेक्टेड है it become singular फिर आप उसका टैबुलर प्रेजेंटेशन करते हैं, फिर आप उसका मीन मीडियन मोड वगैरह निकालते हैं तो ये सब भी क्या है बच्चों? सिंगुलर बट दोनों में what is common बच्चों?
Collection is common in both okay तो many a time teachers also get confused and people say कि भाई collection is plural only and analysis presentation and interpretation is singular ऐसा नहीं है बच्चों कलेक्टेड दोनों में आ जाता है। तो while it is the process of collection plural once collected on the table it is singular खाना बन रहा है, खाना बन रहा है। गॉट it clear तो ये क्या हो गया? प्लूरल टेबल में आया गॉट it clear casserole के अंदर तो कॉमन क्या था भाई? वही सेम फ़ूड कैसरोल में है और वही सेम किचन में भी था कुछ टाइम पहले। तो देर खाने का बनना कढ़ाई में और उसके बाद कैसरोल में सर्व होना, दोनों जगह it was kept Earlier it was kept in the vessel utensil in the kitchen. Now it is kept in a casserole served on the dining table. तो दोनों में भाई केप्ट तो था ही ना तो इसलिए collection of data sounds to be common in both. उसके बाद जो आपका ये प्रेजेंटेशन टैबुलर ग्राफिक वगैरह वगैरह वगैरह, ये सब कहाँ पे चला जाएगा? सिंगुलर तो कलेक्शन दोनों में आता है। समझ में आ गई बात? पक्का? इसको लिख लीजिए बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये।
Yes sir.
सो, सबको ये बातें समझ में आ गई। What did I से चलन चलिए। तो अपनी अपनी कॉपी में बच्चों हेडिंग लिख लीजिए। स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी सर ये लग रहा है पुलिस वुलिस की कोई इंक्वायरी है क्या? बिल्कुल नहीं। So statistical inquiry is just the what is called as collection of data. अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी कॉलोनी में कितने लोग अगली बार इलेक्शन में सो कॉल्ड कांग्रेस को वोट देंगे, कितने लोग बीजेपी को वोट देंगे और कितने लोग हमें वोट देंगे, आपने एक Data collection करने की ड्राइव पूरी कॉलोनी में स्टार्ट की। There are 4560 people above the age of 18 years जो वोट देने के लिए एलिजिबल है। तो इन लोगों से जब आप बातें करेंगे, Data collection करेंगे, तो दो चीजें होंगी children. Either you will collect data from all और you will collect data not from all, from a particular percentage of people, और जो उनका आंसर होगा आप मान के चलेंगे कि सबका आंसर सेम है। तो हो सकता है कि आपने 25% लोगों का इंटरव्यू लेने के लिए डिसाइड किया। कितने परसेंट चलो? 25%। तो आपने ये मान लिया कि 25% लोग जो जवाब दे रहे हैं बाकी सबका जवाब भी वही होगा, या आपने सबसे जवाब मांगा। अगर आप सबसे जवाब मांगेंगे बच्चों, इस मेथड को बोलते हैं सेंसस। और अगर आप सिर्फ़ 25 परसेंट लोगों से जवाब लेते हैं और मानते हैं कि सबका जवाब वही होगा तो it is sampling. एक एक घर जाके आप पूछ रहे हैं या 25 परसेंट घरों में जाके आप पूछ रहे हैं तो दोनों चीज़ों को बोला जाता है प्राइमरी collection ऑफ़ data. या आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ़ इंडिया की वेबसाइट से अपने कॉलोनी जिसको वार्ड बोलते हैं डब्ल्यू ए आर डी अपने वार्ड का डेटा डाउनलोड किया कि पिछली बार कितने लोगों ने कांग्रेस को दिया था वोट, कितने लोगों ने बीजेपी को और कितने ने मेरे को दिया था। That is called as children secondary collection of data. तो सेंसस और सैंपलिंग दोनों प्राइमरी collection के अंदर ही आते हैं। बात समझ में
तो ये दिखता है किसने किसको वोट दिया था?
क्या?
ये शो होता है किसने किसको
गवर्नमेंट के पास डेटा होता है बट वो डिस्क्लोज नहीं होता। परसेंटेज होता है कि सो कॉल्ड मान लीजिए कनॉट प्लेस न्यू दिल्ली कितने परसेंट लोगों ने बीजेपी को वोट दिया, कितनों ने कांग्रेस को, कितनों ने इंडिपेंडेंट लोगों को but one end to end encrypted data रहता है, वो नहीं गवर्नमेंट बताती। इलेक्शन कमीशन के पास सबका डेटा होता है, सबका।
सर मैं एक पर्टिकुलर
आप जब वोट देने जाते हैं, आजकल तो वोट वो पोलिंग मशीन से होता है what it तो आपकी अटेंडेंस तो लगती है, आपकी अटेंडेंस लगती है what it तो आपने बटन दबाया। हाँ वो पर्सन कौन था जिसने बीजेपी वोट दिया? Individual names are not there. अगर कल को थंब इंप्रेशन लगने लग जाए तो पता लग जाएगा। What it clear individual names are not there. तुम क्या कह रहे हो वंश की इंडिविजुअल नाम? नहीं, वो नहीं होता। वो कैसे पता लगेगा? वो तब पता लगेगा जब बैलेट पेपर पे आपका इलेक्शन आईडी कार्ड का जो नंबर होता है वो लिखा जाए। वो नहीं लिखेगी गवर्नमेंट। ये तो पता लगा एंटी पार्टी वाले आके मर्डर कर दें आपका। वो नहीं होता। कितने परसेंटेज लोगों ने किस पार्टी को वोट दिया, ये डेटा होता है। तभी तो डिसाइड करते हैं कौन विन किया, कोई लूज किया। हाँ राम ने श्याम को वोट दिया कि मोहन को दिया कि सीता को दिया, ये कोई नहीं बता सकता। क्या हुआ?
ठीक है।
क्या?
नहीं
नहीं, ये डेटा पब्लिक नहीं होता। चलिए बच्चों, समझ में आ गई बात? अब सबसे पहले सैंपलिंग किसने की थी? शबरी ने की थी बच्चों।
सबरी
हाँ रामायण देखी होगी। राम जी के लिए एक एक बेर टेस्ट कर रही थी ना, she did sampling. But उनका करने का तरीका सेंसस था, एक एक बेर को खा के देखा, एक एक बेर को। बट अगर मान लिया आधा किलो बेर में सौ ग्राम खाती और मान लेती चार सौ ग्राम वैसे ही है, तो सैंपलिंग बोला था। तो दुनिया की पहली सैंपलर और सेंसर जो थी, सेंसस करने वाली lady, that was Shabari basically. Lessons from Ramayana. तो बच्चों लिख लीजिए स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी की definition is a systematic process of collecting and analyzing data about some group of people or object by using statistical technique. एक चीज आपको लगे और बता देता हूँ बच्चों, 4560 लोग हैं जिनके ऊपर आप रिसर्च करेंगे, इन्हें बोलते हैं पॉपुलेशन या यूनिवर्स क्या बोलते हैं? पॉपुलेशन या यूनिवर्स। पूरे हिंदुस्तान की वर्ल्ड की पॉपुलेशन नहीं है ये, ठीक है? तो अगर आपकी क्लास में स्कूल में there are sixty students Colgate वाले आए एक एक बच्चों का टीथ एग्जामिन कर रहे हैं तो यूनिवर्स पॉपुलेशन है सिक्सटी स्टूडेंट्स एक एक बच्चे का the method is known as what children census और अगर उन्होंने दस बच्चों को लिया टीथ का एनालिसिस कर लिया, और मान लिया बाकी फिफ्टी का भी यही डेटा रहेगा what they did sampling समझ में आ गई? समझ में आ गई बात? प्राइमरी सेकेंडरी में सेंसस और सैम्पलिंग में डिफरेंस क्लियर हो गया? पक्का बच्चों? तो census method sampling method data collection का मेथड होता है। आप एक एक का इंटरव्यू करते हैं जाके तो प्राइमरी हो गया। बट किसी सोर्स से ले लिया तो सेकेंडरी लॉजिक समझ में आ गया? पक्का? और एक एक का इंटरव्यू ले रहे हैं तो सेंसस और कुछ पर्टिकुलर प्रपोर्शन में उठा लिया तो सैम्पलिंग चावल खरीदने जाते हैं। बीस किलो की बोरी है। आपका रेस्टोरेंट है। एक एक दाना चावल का देखोगे? हाँ सर, ये सेंसस हो गया। What it clear but अगर हाथ में पचास ग्राम लेके देख लिया क्या क्वालिटी आपको पता लग जाता है, पूरा वैसा ही होगा। That is sampling okay
sir sampling में एरर भी चांसेस है।
एरर के चांसेस सेंसस में भी होते हैं। आप जिसका इंटरव्यू लेने जा रहे हैं what it clear हो सकता है आपको गलत जवाब दे दें। एरर के चांसेस तो जो भी हरकत इंसान करेगा उसमें होंगे। Only machines do not have chances of error done children copy कर लिया पापी जी, तुषार जी कॉपी कर लिया।
Yes, Yes.
सो, जो इंसान ये हरकतें करता है डेटा कलेक्ट करने की उसे क्या बोलते हैं? इन्वेस्टिगेटर और इन्वेस्टिगेटर की जो हेल्प करते हैं they are enumerator they are enumerator और जिनसे ये डेटा कलेक्ट किया जाता है they are respondent अब इसमें मैं आपको एक ज्ञान और देना चाहूँगा ताकि आप कंफ्यूज ना हो।
Respondent
जो डेटा कलेक्ट करेगा that person is known as investigator और जो उनकी हेल्प करेंगे they are so called enumerator समझ में आ गया? और जिनसे रिप्लाई एक्सपेक्टेड है they are just hold on children informants क्या बोलेंगे? इन्फॉर्मेंट्स बट यहाँ कहानी थोड़ी डिफरेंट है। अगर डायरेक्टली आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं पर्सनल इंटरव्यू से तो इन लोगों को इन्फॉर्मेंट्स को बोलते हैं respondents और अगर इनडायरेक्टली आपने किसी एजेंसी को हायर कर लिया और वो आपके लिए डेटा कलेक्ट कर रही है तो इन इन्फॉर्मेंट्स को क्या बोलते हैं?
respondents witness
witness got it clear ये इन डेप्थ इसलिए बता रहा हूँ because MCQ में आपको फंसाया जा सकता है। ओके, तो मान लीजिए कि मेरे को डेटा कलेक्ट कराना है कि बच्चों का सिलेबस टोटल कितना परसेंटेज बाय टेंथ जनवरी खत्म हो चुका है जो बोर्ड एग्ज़ाम देने जा रहे हैं।
आपकी कॉलोनी में या आपके पूरे शहर में, शहर थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, दो चार मोहल्लों में मिला के let us say two thousand students are there children अब अगर आप डायरेक्टली इन 2000 बच्चों के घर जाएँ और इनसे बातचीत करें तो हम इस मेथड को क्या बोलते हैं? प्राइमरी collection ऑफ़ Data समझ में आ गया? प्राइमरी collection ऑफ़ Data पूरे 2000 के घर गए तो क्या बोलेंगे? सेंसस 500 के घर चले गए, जो वो बोलेंगे वही सबका जवाब होगा it is sampling और अगर आपने बच्चों I repeat किसी इंटरनेट वेबसाइट से मोहल्ले का कोई एप्लीकेशन है, किसी ट्यूशन सेंटर से जाके बातचीत कर ली then it is secondary collection of data इतनी बातें समझ में आती हैं?
secondary
तो कंफ्यूजन तो नहीं है सेंसस सैंपलिंग और सेकेंडरी तो मेन है प्राइमरी और सेकेंडरी डायरेक्ट सोर्स से कलेक्ट किया तो प्राइमरी कलेक्टेड सोर्स से कलेक्ट किया। प्रोजेक्ट बनाना है गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया को पॉवर्टी के ऊपर वर्ल्ड बैंक को रिपोर्ट देनी है। गलत नहीं होनी चाहिए। प्राइमरी आपको स्कूल में प्रोजेक्ट सबमिट करना है गूगल चाचा डॉट कॉम से डाउनलोड करके छाप के दे दिया that is secondary इतनी बात समझ में आ गई? एक एक को यूनिवर्स में पॉपुलेशन में सबको विज़िट करेंगे, पूछेंगे तो सेंसेस कुछ हैंडफुल ऑफ़ लोगों से बात कर लीजिए तो सैम्पलिंग इतनी बात समझ में आ गई? पक्का? तो ये जो सेंसस और सैम्पलिंग होता है प्राइमरी collection में होता है सेकेंडरी में हो सकता है बट एक्चुअली होता नहीं, क्योंकि बोलते हैं ना कि भाई एक एक पर्सन से हम Data लेंगे तो प्राइमरी में ही होगा। सो, जब भी आप Data खुद कलेक्ट करें जो आपको रिप्लाई देगा वो इंफॉर्मेंट डायरेक्टली आप खुद कलेक्ट कर रहे हैं तो रिस्पोंडेंट किसी के थ्रू कलेक्ट करवा रहे हैं तो what witness तो रिस्पोंडेंट का मतलब समझ में आ गया बच्चों? कौन होता है? तो डायरेक्ट यहाँ पे लिखा ना person from whom statistical information is collected is known as respondent गलत लिखा है बच्चों गलत लिखा मैंने इसीलिए बोला कि सीबीएसई की प्लेलिस्ट है उसमें बहुत वृद्ध आकार में पढ़ाया गया है। ओके तो डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू है न्यूज़ रिपोर्टर है आप और आप खड़े हो गए मूवी थिएटर के बाहर ओ माय गॉड टू का रिव्यू लेने के लिए। खुद आप खुद न्यूज़ रिपोर्टर हैं तो जो लोग मूवी देख के निकल रहे हैं और कह रहे हैं बहुत अच्छी थी five star seven star all that they are respondents they are respondent but अगर आपने किसी एजेंसी को ठेका दे दिया, भाई तुम हमको पूरा सर्वे करके शाम को बता देना, हर जगह जाने का आपके पास टाइम नहीं है, कोई एजेंसी आपके बिहाफ पे काम करेगी, तब वही लोग जो रिस्पोंडेंट थे उन्हें क्या बोला जाएगा? विटनेस याद रहेंगी बातें? तो डायरेक्ट कलेक्ट हुआ तो रिस्पोंडेंट इनडायरेक्ट हुआ तो विटनेस होते वो लोग इंफॉर्मेंट्स हैं। लॉजिक अंडरस्टूड लॉजिक अंडरस्टूड आपके पास लोंगेवाला बॉर्डर में कुछ किसान हैं जो पाकिस्तान से आने वाले टेररिस्ट की रिपोर्ट देते रहते हैं डायरेक्टली आपको। आप मिलिट्री मैन है, इंडियन आर्मी में है मान लीजिए, और डायरेक्ट आपको फ़ोन आता है तो वो इंसान जो आपका इन्फॉर्मेंट है, वो क्या होगा? रिस्पोंडेंट होगा। बट आपको किसी के थ्रू पता लगता है, डायरेक्ट नहीं पता लगता, तब वो इंसान जो खबर दे रहा है, खबरी, जिसको आप रिस्पोंडेंट बोल रहे थे, उसको क्या बोलेंगे? विटनेस बोलेंगे। ठीक है? अब लोग कहेंगे, सर, कोर्ट में विटनेस होता है, भाई वो दूसरा विटनेस होता है। सो इंक्वायरी की कुछ स्टेजेस हैं children put the heading in your copies stages of statistical inquiry पहली स्टेज होती है प्लानिंग की। I repeat पहली स्टेज प्लानिंग की। हेडिंग लिख दीजिए। Stages of statistical inquiry the first stage is planning कि आप क्या करेंगे, किस तरह का Data collection करेंगे, आपका पर्पस क्या है, आपका ऑब्जेक्ट क्या है उस Data collection का। रिटन एवरीबॉडी लिख दिया बच्चों? चलिए तो सबसे पहले आप क्या स्पेसिफाई करेंगे? रोमन वन लिख दीजिए। ऑब्जेक्टिव ऑफ़ इंक्वायरी इन्वेस्टिगेटर को खुद क्लियर होना चाहिए, फिर जिससे वो Data कलेक्ट करेगा, उसी हिसाब से क्वेश्चन पूछेगा। I repeat उसी हिसाब से क्वेश्चन पूछेगा कि स्टैटिस्टिकल स्टडी का ऑब्जेक्टिव क्या है। There after आपका स्कोप कितने ज्योग्राफिकल एरिया कितने टाइम और कितनी बातों के ऊपर होता है। अब मान लीजिए भाई वाटर वेस्टेज के ऊपर आप एक Data तैयार कर रहे हैं, ताकि गवर्नमेंट को आप बता पाए कि कितना वाटर का वेस्टेज और कैसे उसको कंट्रोल किया जाए। किसी जमाने में रेन वाटर हार्वेस्टिंग जैसी कोई चीज़ हमने सुनी नहीं थी। हमने तो पढ़ा ही था ज्योग्राफी में, खैर। I pass my class ten twenty seven years ago got it clear अब रेन वाटर हार्वेस्टिंग तो भाई क्लास टू और थ्री का बच्चा जानता है एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के लिए। घर बनते हैं आजकल, अगर रेन वाटर हार्वेस्टिंग का आपने प्लांट या सेटअप नहीं लगाया तो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन आपका मैप ही नहीं अप्रूव करेगा। सर, ये होता क्या रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिंपल भाषा में अगर बोलें, जो भी पानी बरस रहा है, उसका प्रॉपर स्टोरेज किया जाए। ये नहीं कि सड़क पे गिर गया तो, तो कीचड़ बन गया पूरा, किसी काम का नहीं है। प्रॉपर पाइपलाइन के थ्रू इतना गहरा गड्ढा करवा दीजिए, जैसे बोरिंग होती है ना समर्सिबल पंप, वो वापस वहाँ तक चला जाए, वाटर टेबल तक जाना चाहिए। लॉजिक समझ में आ गया? तो पहले लोग अपने घर में समर्सिबल बोरिंग कराते थे ताकि वाटर का प्रॉब्लम ना हो। तो बस अब दो पाइप लगवाने हैं, एक जो बारिश का पानी वहाँ तक ले जाए और दूसरा जो वहाँ से निकाले। तो फ्लैट्स, अपार्टमेंट्स, इन सब के लिए तो गवर्नमेंट ने ज़रूरी कर दिया है। और जिनका घर भी 200 स्क्वायर यार्ड से बड़ा है बच्चों, गॉट it clear? And ये डेट शायद first April 2000, if I am not wrong, शायद सेवन या एट से रूल आया इंडिया में चिल्ड्रन, उसके पहले ऐसा कुछ नहीं था। और लोग कहें हमारा सर तो घर बहुत बड़ा है सर हमारा घर, और हमारे यहाँ तो ऐसा कुछ है ही नहीं। तो आपका पुराना घर बना होगा। आने वाले टाइम में गवर्नमेंट मैंडेटरी कर देगी सब घरों के लिए कि अगर आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग प्लांट अपने घर में नहीं सेटअप करते, हम आपको इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ही नहीं देंगे चाहिए।
समझ में आई बात? गॉट it clear Reliance का ले लेंगे, वो भी नहीं देंगे अपना इलेक्ट्रिक कनेक्शन क्योंकि उनको भी एनओसी चाहिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपके बच्चे का स्कूल में एडमिशन नहीं होगा, और जाइए। आपको रेस्टोरेंट में खाना नहीं मिलेगा, आप कार नहीं खरीद पाएँगे। समझ में आई बात की नहीं, कुछ ना कुछ तो आपको चौराहे से आगे नहीं जाने देंगे आपके घर के। लॉकडाउन लगा देंगे आपके घर के बाहर।
बुलडोजर चल जाएगा।
बुलडोजर ये सबसे बढ़िया टेक्निक है। चलिए scope of inquiry understood children Tushar ji, आपकी जी समझ में आ गया scope of inquiry
Yes sir.
Shaving soap के ऊपर डेटा चाहिए।
Yes.
ठंडी में तो ये रिसर्च बिल्कुल मत करिएगा। समझ में आ गया? काफ़ी मोहल्ले वाले कहेंगे, हमारे यहाँ तो नाना सस्पेंडेड है, एक डेढ़ महीने बाद नहाएँगे अब। चलिए। Got it children next population to be studied population यहाँ पे एक स्टैंडर्ड इंटरनेशनल स्टैटिस्टिकल यूनिट है। तो यहाँ पे पॉपुलेशन का मतलब होता है वो लोग जहाँ से हम डेटा कलेक्ट करेंगे, जो हमारे इंफॉर्मेंट्स हैं। ओके तो पॉपुलेशन और यूनिवर्स का स्टैट्स में वो मतलब नहीं होता जो ज्योग्राफी में होता है। तो अगर आपकी क्लास में 75 स्टूडेंट्स हैं स्कूल में और आईक्यू टेस्ट होना है तो हो सकता है आईक्यू टेस्ट पाँच बच्चों का किया जाए और उसको 15 से मल्टीप्लाई कर दिया जाए। मान लेंगे अगर पाँच बच्चों का आईक्यू लेवल 92 परसेंट है तो पूरे 75 का, पूरे 75 बच्चों का 92 परसेंट होगा। क्या किया बच्चों, सैंपलिंग किया कि सेंसस किया? सैंपलिंग। और सारे के सारे 75 बच्चों का आईक्यू टेस्ट किया तो it is census हो जाएगा। ठीक है, I hope so आपकी बुक में पॉइंट लिखे, आप लिख लेंगे इसको। चलिए सेकंड चिल्ड्रन, सोर्स क्या होगा? अब आप कहेंगे सर सब तो आपने बता दिया है, डायरेक्टली कलेक्ट किया तो प्राइमरी, इनडायरेक्टली तो सेकेंडरी। चलिए एक डेटा कलेक्ट करते हैं कि भाई फास्ट फ़ूड, जिसे आप जंक फ़ूड बोलते हैं, इसकी सेल आपकी कॉलोनी में कितनी है। तो आप अपनी कॉलोनी के जो स्ट्रीट फ़ूड वाले होते हैं, चाइना टाउन चाय दुकान है, McDonald, Pizza Hut, Burger King, Burger Singh, Singh Burger वगैरह वगैरह, आप यहाँ जाइए और यहाँ पूछिए कि भाई आपके यहाँ किस एज ग्रुप से किस एज ग्रुप के लोग आते हैं, किस चीज की डिमांड ज्यादा है, डिमांड किन दिनों पे ज्यादा होती है, ऑल that, सब कुछ आपने कलेक्ट किया, आपने विजिट किया इन लोगों को। This source of data collection is what children? Primary. But अगर गूगल वेबसाइट, किसी पब्लिश्ड सोर्स, किसी मैगजीन से डेटा निकाल लो, then it is called as secondary. समझ में आ गया? ऑर्गेनाइजेशन अपने ओन रिकॉर्ड्स से डेटा निकाले और पब्लिसाइज करे तो इट इज इंटरनल. एंड जब दूसरे लोग इसे इस्तेमाल करते हैं तो इट इज एक्सटर्नल, या दूसरी जगह से आप लेके आते हैं डेटा तो एक्सटर्नल। अपने बैग से बुक निकाली और पढ़ने लग गए, इट्स इंटरनल. लाइब्रेरी से बुक इशू कराई तो एक्सटर्नल। लाइब्रेरी वालों ने बुक्स खरीदी, भाई सिस्टम है स्कूल का, इंटरनल। वो स्कूल के बच्चों के लिए है, दैट इज एक्सटर्नल. ये मत सोचिएगा primary is internal and secondary is external, ऐसा कुछ नहीं होता है। अंडरस्टूड चिल्ड्रन? तो इंडिया में आईटी बिजनेस का वॉल्यूम आने वाले दस साल में कितना बढ़ेगा या घटेगा?
तो बढ़ेगा।
अरे कुछ भी होगा, हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं। अगर इन्फोसिस अपने डेटा का ट्रेंड देखे कितना और उसके बेसिस पे रिपोर्ट बना दे तो इंटरनल हो गया। ये ना प्राइमरी है ना सेकेंडरी, क्योंकि कलेक्ट नहीं किया, ये सिर्फ़ मैनुपुलेट किया है। अरे मैनुपुलेट का मतलब ये मत समझ लेना कि दाएँ बाएँ कर दिया, नो नो नो, अपने डेटा को यूज़ किया, अपने डेटा को यूज़ किया। Is that clear? But अगर वो विप्रो, टीसीएस ऐसी कंपनीज़ के ऑफिसेज में विज़िट करें, अपने लोगों को विज़िट कराएँ और उनसे डेटा कलेक्ट करके लाएँ, तो it is primary. Ministry of information technology, ministry of broadcasting, cell phone usage, phone companies, इनकी वेबसाइट से डाउनलोड कर लें इनकी reports, then it is secondary. समझ में आ गई बात? बैंक को डेट फ्रॉड के ऊपर एक रिपोर्ट तैयार करनी है और आरबीआई ने बोला है कि आप ये काम करिए, तो बैंक अपना डेटा इकट्ठा करेगा अपने इंटरनल रिकॉर्ड से और दे देगा। That is called as what children? Internal. जो लोग कॉमर्स के स्टूडेंट हैं वो लोग जानते होंगे कि पहले ट्रांजैक्शन को एक जगह रिकॉर्ड किया जाता है, वहाँ से दूसरी जगह, वो भी तो एक तरह का डेटा है। That is internal, that is internal. और गवर्नमेंट जब उस डेटा पे आपके प्रॉफिट निकाल के आपसे टैक्स ले तो एक्सटर्नल हो जाएगा। बातें समझ में आ गई? टेक्निक्स ऑफ़ Data collection बताया था ना थोड़ी देर पहले, ऑल एंड सम परसेंटेज। एक बिस्किट खाया शॉप पे सो कॉल्ड और ऑर्डर दे दिया पाँच किलो का, it is sampling. एक एक बिस्किट खाएँगे और पाँच किलो खरीदेंगे, हर बिस्किट की एक बाइट। समझ तो आप कोई शबरी या शबरा नहीं है, तो that is census. तो शबरी ने काम सैम्पलिंग का करना था, बट किया सेंसस के तरीके। किसके तरीके? सेंसस के तरीके। शॉपिंग करने गए मैक्स पे, मम्मी से आपने कहा हमको पाँच जीन्स ले दो और छह टी शर्ट ले दो। आपने एक टी शर्ट पहन के देखी, साइज़ फिट था, उस मेज़रमेंट की चार पाँच और खरीद ली, सब ट्राई नहीं किया आपने, क्या किया? सैम्पलिंग। बट कुछ होते हैं खाली टाइप के लोग, एक एक कपड़ा पहन के देखेंगे, वॉक करके देखेंगे सही चल रहे हैं कि नहीं, लोग घूर के देख रहे हैं कि नहीं देख रहे, पापा को दिखा रहे हैं, रिश्तेदारों को दिखा रहे हैं, वीडियो कॉलिंग चल रही है, जूम मीटिंग अरेंज कर ली है, गूगल मीट हो गया, समझ में आ गया? That is census basically. घर में खाना बनता होगा ना बच्चों, आप स्पून टेस्ट करते हैं कि नमक मिर्च ठीक है कि नहीं, कि पूरी दाल खा के देखते हैं? हाँ सर, एक स्पून ना, तो that is sampling, that is sampling.
sir आप यार school
पच्चीस गेस्ट आए थे बर्थडे पार्टी में, पाँच छह को वेटर ने स्टार्टर सर्व किए, एक घंटे से स्टार्टर सर्व हो रहा है, अभी फिर सर्व किया आपके कहने पे, पाँचों ने मना कर दिया। वेटर समझ जाएगा बाकी बीस भी खाने में इंटरेस्टेड नहीं है, वो कह रहे हैं अब मेन कोर्स खिलाओ, अब वही खाएँगे, स्टार्टर से पेट भर गया हमारा। तो वेटर भी ऐसा करना है, चार पाँच लोग से पूछता फिर किसी से नहीं पूछता। क्या किया वेटर ने? सैम्पलिंग। एक एक को जाके फिर से पूछे तो सेंसस हो जाएगा।
किसी को चाहिए और लेकिन सैंपलिंग
हाँ तो इसलिए सेंसस हाँ समझ में आ गई बात चलो चलिए। एग्जीक्यूशन ऑफ़ स्टैटिस्टिकल इंक्वायरी अगला स्टेप है बच्चों Data collection में। कैसे एग्जीक्यूट करेंगे? भाई, आप Data collection के लिए कुछ टेक्निक और रिसोर्सेज को इस्तेमाल करेंगे। अगर आप डायरेक्ट विज़िट करते हैं लोगों को प्राइमरी रिसोर्सेज है, वहाँ से ले लेते हैं तो सेकेंडरी आपने ही Data कलेक्ट किया तो आप इन्वेस्टिगेटर किसी के थ्रू कलेक्ट कराया तो एन्यूमरेटर जो आपकी हेल्प करेंगे। डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू आपने लिया बच्चों what it clear और Data कलेक्ट करके ले आए is that clear जिनसे Data कलेक्ट किया उन रिस्पोंडेंट्स को सॉरी इन्फॉर्मेंट्स को क्या बोलेंगे?
रिस्पॉन्डेंट इंफॉर्मेंट को रिस्पॉन्डेंट रिस्पॉन्डेंट
रिस्पोंडेंट्स और अगर आपने किसी के थ्रू Data कलेक्ट कराया बच्चों तो यहाँ पे इन्फॉर्मेंट्स को क्या बोलेंगे? विटनेस बोल देंगे। समझ में आ गई बात? बच्चों, बात समझ में आ गई?
इसका secondary collection के आगे विटनेस
क्या? नहीं नहीं नहीं, ये गलत है, एकदम गलत है। एकदम गलत है। प्राइमरी Data में ही दोनों चलेगा। Got it clear आप मेरा प्लेलिस्ट देखिएगा सीबीएसई वाली मैंने उसमें पढ़ाया है। साफ़ साफ़ लिखा है बुक्स में साफ़ साफ़ लिखा है। फिर से सुन लीजिए मेरी बात, फिर से सुन लीजिए। There are hundred people how many children अगर आप इसमें से ऑल हंड्रेड पे रिसर्च करते हैं, इन सब हंड्रेड का Data जाके कलेक्ट करते हैं, क्या बोलते हैं? सेंसस क्या बोलते हैं? सेंसस इतना समझ में आ गया? It is primary collection of data what primary और अगर आप इसमें 25 परसेंट लोगों से Data कलेक्ट करें तो इसे क्या बोलेंगे? Sampling it is again called as primary collection of data इतनी बात समझ में आ रही है? अगर आप इन दोनों कामों को डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू के तहत करें, आप खुद इंटरव्यू लेने जा रहे हैं नॉट किसी के थ्रू is that clear तब आपके जो इंफॉर्मेंट्स होंगे, इन्हें क्या बोला जाएगा? रिस्पोंडेंट्स और अगर it is indirect oral investigation आप किसी के थ्रू करवा रहे हैं, आपने एजेंसी को काम सौंप दिया कि हमारे लिए Data कलेक्ट करके ले आओ तो in that case children in that case जो आपका इंफॉर्मेंट होगा उसे क्या बोलेंगे? विटनेस यहाँ पे ये जो डायरेक्ट पर्सनल इंटरव्यू करने वाली टीम है, इन लोगों को बोला जाता है इन्वेस्टिगेटर और यहाँ पे भी बच्चों, जो टीम इनडायरेक्टली Data कलेक्ट कर रही है, उन्हें भी क्या बोलते हैं?
इन्वेस्टिगेटर
इन्वेस्टिगेटर दोनों इन्वेस्टिगेटर होंगे। हेल्प जो लोग इनकी करेंगे बच्चों they are the enumerators और इनकी भी जो लोग बच्चों हेल्प करेंगे they are the enumerator पूरी थ्योरी समझ में आ गई?
सर वो enumerator
बाकी बुक में काट पीट के सब लिखा हुआ है। CBSE content is very huge very huge पढ़िएगा, बहुत कुछ है उसमें, बहुत कुछ। आपका तो एक ही चैप्टर सब नहीं पढ़ेगा, बेचारे पाँच चैप्टर पढ़ते हैं, इसीलिए बहुत इन डेप्थ पढ़ते हैं। मम्मी से आपने कहा कि रेड कलर की टी शर्ट ले आओ। अब मम्मी जो रेड लाई आपको पसंद ही नहीं था। आपने कहा डार्क रेड शेड बोलना चाहिए था ना, आपने तो कलर बोला था। तो एक कलर के मल्टीपल शेड्स हो सकते हैं। लॉजिक अंडरस्टूड तो आपका स्टैटिस्टिक्स का जो थ्योरी है, वो कलरफुल है। सीबीएसई में शेडफुल है। ओके इसीलिए ज्ञान थोड़ा आपको ज़्यादा देता जा रहा हूँ मैं।
सर मतलब जो इन्फॉर्मेंट को जब विटनेस कहते हैं वो भी प्राइमरी में ही होता
हाँ हाँ हाँ। प्राइमरी का मतलब है कि डायरेक्टली आप Data कलेक्ट कर रहे हैं सोर्स से। किसी का ऑलरेडी कलेक्टेड आप यूज़ नहीं कर रहे हैं। आपने सब्ज़ी मंडी से सब्ज़ी खरीदी, घर में बनवाया और खा लिया, ये प्राइमरी हो गया। जोमेटो से ऑर्डर किया तो कोई और बना के दे रहा है ना आपको, ये क्या हुआ? सेकेंडरी। मैं आपको इकोनॉमिक्स से लेक्चर में ट्रेडिंग इकोनॉमिक्स डॉट कॉम दिखाता था ना वेबसाइट, उससे जीडीपी वगैरह पता लगता था। आप खुद निकल जाए पूरे हिंदुस्तान का Data कलेक्ट करके जीडीपी निकाले, मौत आ जाएगी वैसे तो। गॉट it, जन्मों तक नहीं हो पाएगा। That is primary. But website है, वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लिया Data. बुक में फिगर डायग्राम चार्ट बना होता है, सोर्स लिखा होता है ना, आप उसी को देख के ड्रॉ कर लेते हैं अपनी फ़ाइल में, पत्ती का डायग्राम, हार्ट का डायग्राम, आँख का डायग्राम, दिमाग का डायग्राम। एक बार तो सिर बना था, अंदर खाली था, ये क्या है सर, दिमाग ही नहीं है इसके पास। तो that is secondary basically. समझे कि नहीं समझे? पक्का? आपने सब्यसाची जी का नाम सुना होगा, मनीष मल्होत्रा जी का नाम सुना होगा, आते रहते हैं हमारे यहाँ कपड़े पर डिज़ाइन करवाने के लिए। तो मान लीजिए कि मनीष मल्होत्रा जी ने शाहरुख खान जी के लिए कोई बढ़िया मोहब्बतें मूवी के लिए कपड़ा डिज़ाइन कर दिया, that is primary. उसको देखकर मार्केट में दिल्ली और सो कॉल्ड चांदनी चौक वगैरह में कॉपी बननी तैयार हो गई, that is second. समझ में आया कि नहीं आया? मम्मी को गुस्सा चढ़ा, कान के नीचे दो लगा दिया, प्राइमरी, बट पापा से कह के लगवाया, सेकेंडरी। समझ में आया कि नहीं आया? अब समझ में आ गया ना? वेरी गुड। चलिए, so people understood children data collection.
है।
तो भाई आपके लिए जो Data है ये एक्यूरेट होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए और रिप्रेजेंटेशन हाई हो। मतलब अगर क्लास में सत्तर बच्चे हैं और हर बच्चे की कैरेक्टरिस्टिक अपनी है, बच्चों से हेट्रोजीनियस है, जीनियस तो है, हेट्रोजीनियस है मतलब कॉमन नहीं है, तो आप यहाँ पे सैंपलिंग बिल्कुल नहीं यूज कर सकते। You should go for census. हाँ, अगर आपको पता है कि 95 परसेंट बच्चों का आईक्यू लेवल नेचर एकदम सेम है, सात बच्चों को उठाकर आईक्यू टेस्ट कर लीजिए, पता लग जाएगा बाकी 63 रिमेनिंग का भी वही था। तो रिप्रेजेंटेशन आपका बहुत हाई होना चाहिए। बच्चों सेंसेक्स का नाम सुना है?
Yes.
Nifty का नाम सुना है?
Yes.
और सुना होगा निफ्टी फिफ्टी।
Yes.
ये वैसे तो मैं फाइनेंशियल लिटरेसी वाली क्लासेस में लेता हूँ टॉपिक्स, बट मैं आपको बता देता हूँ है क्या, कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं होती है, बस कुछ ही दिन में टेकअप करेंगे तो जरा वीडियो देखिएगा जरूर। इंडिया की जो टॉप थर्टी कंपनीज है बच्चों, उनके प्राइसेस का एवरेज निकालते हैं। जैसे आप परसेंटेज निकालते हो ना क्लास टेंथ में, छह सात आठ सब्जेक्ट जो थे सबको जोड़ लिया, डिवाइडेड बाय एट।
अब ये जो थर्टी कंपनीज़ हैं, इसमें हर तरीके की कंपनी है। ऑटोमोबाइल भी है, सीमेंट वाली भी है, लाइटिंग इंडस्ट्री भी है, देर आफ्टर क्या कहते हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज़ भी है, टेलीकॉम भी है, ऑयल भी है, इंश्योरेंस भी है, बैंक भी है, सब तरीके के हैं। वैसे यहाँ पे कंट्री की टॉप, तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने टॉप थर्टी कंपनीज़ की रिपोर्टिंग पब्लिक को देने की सोची। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने सोचा हम भी यही करेंगे तो चिटोरिए चिटोरिए बोलेंगे लोग हमको, चिटरकॉक। तो इन्होंने टॉप फिफ्टी कंपनीज़, जैसे आईसीएसई में क्लास टेंथ में साइंस के तीन अलग अलग पेपर्स होते हैं, फिजिक्स अलग, केमिस्ट्री अलग और मैथ्स अलग, ज़्यादा इंटेंस स्टडी है, बायो अलग, sorry got it clear, not maths. But CBSE में तीनों एक ही रहता है, गॉट it clear. तो भाई अपना अपना है लॉजिक, बट इलेवन ट्वेल्थ में सब जगह सेम है। तो टॉप फिफ्टी कंपनीज़ में बच्चों banking companies are there, banks हैं, ऑटोमोबाइल है, लगभग बीस से बाईस सेक्टर्स हैं। तो क्यों सर सबको लिया गया? सबको लिया गया, सबके प्राइसेस जोड़े गए, सबके प्राइसेस ने चेंज बताया कि भाई ढाई प्रतिशत का चेंज कल से आज में हुआ है, मतलब हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है। बट अगर इसके अंदर सिर्फ़ बैंकिंग कंपनीज़ हो, सिर्फ़ बैंकिंग, तो ये डेटा बैंक की ग्रोथ को रिफ्लेक्ट करेगा, देश की ग्रोथ को रिफ्लेक्ट नहीं करेगा। मैनी एट टाइम्स, हाँ बैंक निफ्टी भी होता है, बताएँगे, सब बताएँगे फाइनेंशियल लिटरेसी क्लास में। मैनी एट टाइम्स बच्चे क्या कहते हैं, sir you are a teacher, तो सर ऐसा क्यों होता है कि बच्चे को हर सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है टेंथ तक? भाई माना जाता है कि आप टेंथ तक सब पढ़िए, फिर आपका जो इंटरेस्ट होगा, सर कोई इंटरेस्ट नहीं है सर, तो ठीक है मेरी रिक्शा चलाओ जाके, क्यों ग्यारहवीं में एडमिशन ले लिए। तो फिर अगर बच्चे का इंटरेस्ट भाई हिस्ट्री ज्योग्राफी में ज्यादा है, टूरिज्म में बिजनेस स्टैब्लिश करना चाहता है, तो ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट लेके पढ़ ले, ड्राइंग आर्ट वगैरह बहुत अच्छी है तो भाई फैशन स्टडीज ले ले, बहस बहुत करता था अपने माँ बाप से, बेटा तू लीगल स्टडीज ले ले, खेल कूद में बहुत तेज था, स्पोर्टी टाइप का था, तो कोई फ़िज़िकल एजुकेशन लो। कल को हो सकता है बहुत बड़ा जिम खोल लें, gold gym, silver gym, bronze gym, gym की पूरी चेन चलाएँ, कुछ भी हो सकता है। लॉजिक समझ आया? तो बोला जाता है भाई दसवीं तक तो सब कुछ पढ़ो, उसके बाद जो एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट होगा वहाँ पे कूद फान मचा देना। समझ में आ गया? वैसे ही यहाँ पे भी है कि जो भी हम सैंपल ले रहे हैं बच्चों, सैंपल सारी वैरायटी रिफ्लेक्ट करे। I repeat, सारी वैरायटी रिफ्लेक्ट करे। तो यहाँ तक की बातें जो आपने पढ़ी बच्चों वो थी प्लूरल, क्या थी? अब सिंगुलर स्टार्ट होता है। क्या करेंगे डेटा को? मशीन के अंदर डाल देंगे क्या? प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी, चेक करेंगे उसको, अकॉर्डिंगली एडिट करेंगे। ये क्या क्या है? ट्रांसफ़र टू कार्ड, टेप और कंप्यूटर। किसी जमाने में मेमोरी कार्ड आते थे बच्चों, ऑडियो कैसेट आता था, वो कंप्यूटर स्टोरेज डिवाइसेस होती थी। आजकल तो क्लाउड स्टोरेज का जमाना चल रहा है, तो डेटा आप उसके अंदर डाल दीजिए। Children, anybody has heard about this?
ये सुना है? Business analytics BBA in business analytics MBA in business analytics MS in business analytics पता है बिज़नेस एनालिटिक्स क्या होता है?
भैया
ये नए तरीके का कोर्स है। एमबीए भी होता है, सब होता है ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन आपने अगर कभी गौर किया हो कि भाई आपने गूगल पे टाइप किया नाइकी शूज़ छह नंबर ब्राउन कलर सर्च किया आपने, बस कहानी चालू अगले पंद्रह दिन तक। आप कोई भी इंटरनेट वेबसाइट खोलिए, कुछ भी, क्या नज़र आएगा आपको? नाइकी जूता। आपको अरे इतना जूता मिल रहा है।
वॉइस से आप बोल
क्या? हाँ वॉइस से होता है 99 परसेंट होता है। मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मेरा मोबाइल ऑन है, ये मेरी वॉइस ट्रैक करते हैं, मेरा एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है।
सर आप कुछ भी बोलते हैं आप बोल रहे हैं।
हाँ सिंपल एज that मैं कुछ बोलूँगा, सब डेटा दिखाता रहता है। उनको पता है कि पर्सन का एरिया ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है। आपको जब वो चीज़ें दिखाते हैं तो आप कहीं ना कहीं तो हो सकता है बाइंग के लिए क्लिक कर ही दो। अब अल्टीमेटली चलता क्या है बच्चों? ये आपकी आवाज़ सुन रहा है आपका मोबाइल। समझ में आ गया? हाँ आप अगर इंटरनेट बंद कर दीजिए ना तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो आपकी आवाज़ सुन रहा है, आपकी सर्च हिस्ट्री ट्रैक कर रहा है। तो इसके बाद ये डेटा गूगल ने इकट्ठा किया। अब आपने जूते के ऊपर डेटा सर्च किया, ये डेटा गूगल बेचना स्टार्ट करेगा। नाइकी को, प्यूमा को, अमेज़न को, फ्लिपकार्ट को, मिंत्रा, फिंत्रा, टिंत्रा, इन सबको बेचेगा। सबसे पहले ये महँगे बायर्स को बिकेगा। सर कितने का बिकता है? आपका जूते का डेटा मान लीजिए एक डॉलर का पाँच सौ डेटा। आप जैसे 500 लोग की सर्च हिस्ट्री अमेज़न को एक डॉलर में गूगल बेच देगा। अच्छा सर ऐसे कमाता है, आप समझ में आया। हम तो सोच ही नहीं पाते फोकट का गूगल पैसा कैसे कमाता होगा। इसके अलावा जो आप रिचार्ज कराते हैं थ्री नाइनटी नाइन का, रिलायंस जियो का, कुछ पच्चीस पचास उससे भी इनको मिल जाता है। लॉजिक समझ में आ गया? पक्का? तो ये आपका डेटा बेचते हैं एज सच। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? और कहीं आपका रेडमी, रियलमी, पोको, फोको, इन सब के फ़ोन है तो समझ लीजिए आपका बैंकिंग डेटा तक भी बिक जाता है। इसीलिए iPhone are so expensive. Apple आपका डेटा किसी को नहीं बेचता। तो रेडमी वाले फ़ोन बेचते हैं बीस हज़ार का और आपका डेटा बेचते हैं अस्सी हज़ार का। एक लाख वो इस तरह से कमाते हैं। लॉजिक समझ में आ गया? एप्पल वाले एक लाख आप ही से लेते हैं, फिर डेटा किसी को नहीं बेचते हैं। फाइन चिल्ड्रन
मतलब तो दोनों कंपनी इक्वल स्टैंड करेगी।
हाँ इक्वल स्टैंड करिए। बट हिंदुस्तानी आदमी एक लाख रुपए क्यों खर्च करेगा रेडमी पे? सो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ़ डेटा कैसे होता है भाई? सबसे पहले हम रॉ डेटा कलेक्ट करते हैं, फिर टैबुलेशन शीट। ये याद है बच्चों? एक, दो, तीन, चार, डम। क्या था ये? Tally marks. Got it clear? फिर इस तरह से आप इसको अरेंज कर देते हैं। तो इसका अरेंजमेंट भी मैं सिखाऊँगा आपको कैसे अरेंज होता है, in the form of table, graphical है और डायग्रामेटिक। सर डायग्राम में और ग्राफ में क्या फ़र्क है? ग्राफ शीट पे बनाया जाए तो ग्राफिकल हो गया, प्लेन शीट ऑफ़ पेपर पे बनाया गया तो डायग्रामेटिक हो गया। समझ में आया कि नहीं?
How to analyse मैंने अभी अभी आपको बताया ना गूगल आपकी सर्च हिस्ट्री ट्रैक करता है। आप अपने घर में अपना फ़ोन बगल में रख के पापा मम्मी के साथ एक हफ़्ता लगातार फॉरेन ट्रैवल की बातें करिए। आठवें दिन गूगल आपको नोटिफिकेशन भेजने लगेगा twenty percent discount on air travel. क्या हुआ? हाँ फास्ट हो गया डेटा, मान लीजिए। जो आप सर्च करेंगे नालायक आपको भेज देंगे। आप रेस्टोरेंट जा रहे हैं, तुरंत रेटिंग कर दीजिए इसकी, और रेटिंग करनी आपने चालू की तो सर गूगल को इसका फ़ायदा? हमारे आपके जैसे खाली लोगों से रेटिंग कराते हैं। दूसरे लोग जो अननोन है, वो टाइप करेंगे जे जे बेकर्स कैसा है लखनऊ में? समझ में गया? न्यू दिल्ली में काके दी हट्टी कैसा बिज़नेस कर रहा है? इलाहाबाद प्रयागराज में एलचीको कैसा चल रहा है? सो एंड सो रेस्टोरेंट कैसा चल रहा है? ताज की क्या रेटिंग है? तो दूसरे लोग उस रेटिंग को यूज़ करते हैं। जब रेटिंग को यूज़ करके वहाँ पे जाते हैं तो वहाँ पे फिर पूछा जाता है, भाई आपको हमारे बारे में कैसे पता लगा? हमने गूगल डेटा देखा था। फिर आपने क्लिक किया, गूगल ने मैच कर लिया कि जो सर्वे हमने सौरभ सर से करवाया था, उसी सर्वे को त्विशा जी ने यूज़ किया और ताज में अपने पापा मम्मी के साथ टू डेज़ का स्टे बुक कर लिया। ये बात गूगल ताज वालों को बताता है कि देखिए हम आपका एडवर्टाइजमेंट कितना अच्छा कर रहे हैं, आप हमारे पास एडवर्टाइज करिए, क्यों फालतू टीवी में एडवर्टाइज करते हैं? जमाना इंटरनेट का है। तो गूगल के लिए नया बिज़नेस एस्टैब्लिश हो गया। समझ में आ रही है बातें बच्चों? स्टैटिस्टिक्स कितनी इंपॉर्टेंट है। पक्का? निशा जी समझ गई, पापी जी समझ गई?
सर इसकी दी होंगी फिर तो।
यस।
हाँ बहुत कंपनीज़ है। गूगल खुद थोड़ा काम करता है, गूगल काम कराता है कंपनी से। Got it clear? Google Maps नहीं था किस जमाने में, पान वाले से पूछ के जाते थे हर जगह। अब गूगल मैप्स आ गया, गूगल ने कहा कि हम आपकी गाड़ी की स्पीड भी ट्रैक कर देंगे, इससे क्या फ़ायदा होगा? मान लीजिए एक्सीडेंट वगैरह हुआ, जैसे एप्पल के आईफोन में, इंडिया में भी नहीं है फीचर, यूएस में, यूके में, चाइना, जापान में है। क्रैश इमरजेंसी इंफॉर्मेशन सिस्टम एक है ये, इसको क्या बोलते हैं, I am not getting it. अगर आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, आपका आईफोन सेंस कर लेगा और तुरंत वो इमरजेंसी सर्विसेज़ को कॉल कर देगा।
तो वो भी एप्पल वॉच भी
क्या? हाँ तो एप्पल वॉच उसी फ़ोन से ही तो कनेक्टेड है बेवकूफ़। समझ में आ गई बात? लोग सुनते नहीं है पूरी बात। लॉजिक अंडरस्टूड चलन? पक्का? चलिए, तो ये तो टाइम पास डेटा लिखा हुआ है। प्रिपरेशन ऑफ़ द रिपोर्ट, ये सर पुलिस की एफआईआर है क्या? अरे नहीं भाई, हम जो डेटा कलेक्ट करते हैं उसको प्रोसेस करते हैं, ठीक से ऑर्गेनाइज करते हैं, एनालाइज करते हैं और फाइनल रिपोर्ट ड्राफ्ट करते हैं। यहाँ पे मेरे को याद आता है अमेज़न का star rating, one percent rating कितने लोगों ने दी, two percent sorry one star, two star, three star rating कितने लोगों ने दी। अब आपको प्रोडक्ट खरीदना और आपने कहा कि भाई 4.5 स्टार से ऊपर ही खरीदना है, तो जो आप सॉर्ट करते हैं उसमें आता है ना star rating high to low, तो जब आप 4.5 या 4 स्टार अबव करेंगे तो आपको वही प्रोडक्ट दिखाएगा, वही रीसेलर्स दिखाएगा जो 4 स्टार से ऊपर बेच रहे हैं। गॉट it clear? तो ये खरीदने वाले बायर के लिए एक बहुत बढ़िया सजेशन है। ओयो रूम्स में आपने रूम बुक कराया, ओला, उबर, नाम सुना है बच्चों?
पहले ये नहीं होता था, होने लग गया। अगर आप कैब बुक करा के कैंसिल करा दें, कैंसिलेशन फ़ीस जुड़ जाती है, क्योंकि इसका मतलब आप मज़ा ले रहे हैं उनसे। और कभी कभी आपने ये भी देखा होगा कि ओला के ड्राइवर की, उबर के ड्राइवर की रैंकिंग होती है। कभी आपने बच्चों अपनी रैंकिंग देखी है? मैं आपको बताता हूँ। Many a time you must have noticed और you must have heard, लोग कैब बुक कराते हैं, कैंसिल हो जाती है वो, क्योंकि आपकी रेटिंग बहुत खराब होती है। कैब वाला भी आपकी रेटिंग करता है, इन्होंने हमको अननेसेसरी वेट करवाया, पैसे देने में प्रॉब्लम क्रिएट की। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? अब सर समझ में हमको तो पता ही नहीं था। एक दो बार मेरे साथ ऐसा हुआ, मैंने ऑर्डर रिजेक्ट कर दिया फ्लिपकार्ट का, मेरे एप्लीकेशन पे कैश ऑन डिलीवरी दिखाना ही बंद कर दिया। ये परेशान करने वाला कस्टमर है। फिर उसके बाद एक दो ऑर्डर आप डिजिटली पे करिए, भरोसा वापस होता है, फिर वो कैश ऑन डिलीवरी देते हैं। ये इनका एल्गोरिदम है सॉफ्टवेयर का। What it, ये सारी चीज़ें कहाँ से आती हैं? स्टैटिस्टिकल डेटा से। ये सारी बातों की पढ़ाई ही बिज़नेस एनालिटिक्स प्रोग्राम में कराई जाती है बच्चों। Got it clear? But again आलू गोभी हमेशा ज़िंदा रहेगा। जिसने ठीक से स्टैटिस्टिक्स पढ़ ली, इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट से B in stats, M in stats, BSc statistics, MSc statistics कर लिया, these people are highly preferred. And thereafter we finally present the report. अभी गया ना ऊपर प्रज्ञान एंड ऑल that, वहाँ से रिपोर्ट देंगे। चलिए, तो ये presentation of report is exactly like जैसे आपने कभी सुना होगा, अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट में आप ग्राफ बनाते हैं, आप बार डायग्राम बनाते हैं, पाई चार्ट बनाते हैं, और टीचर कहता है वेरी गुड। जिस बच्चे ने पाई चार्ट नहीं बनाया, ऐसी डेटा कहीं छाप के ले आके टीचर उसको वेरी गुड बोलता है? नो, टीचर उसको 20 नंबर के प्रोजेक्ट में 8 नंबर देता है। But how did you get 18 marks? आपने ठीक से प्रोजेक्ट को रिप्रेजेंट किया था, बिब्लियोग्राफी ठीक से लिखी थी, डेटा अच्छी जगह से कलेक्ट करके लाए थे, इमेजेस आपने लगाई थी, तो आपका डेटा अच्छा था, बेसिकली प्रेजेंटेशन बहुत बढ़िया थी। ओके, तो अगर हमारे लैंडर का क्या नाम था?
प्रज्ञान।
प्रज्ञान, और रोवर का क्या नाम है?
प्रज्ञान रोवर लैंडर विक्रम।
तो लैंडर विक्रम, हाँ। अब ये बता दे कि भाई 280 बिलियन डॉलर का वाटर रिसोर्स है, तो बिस्लरी वाले वहाँ फैक्ट्री खोल लेंगे इस डेटा को यूज़ करके। समझा, मेरे को सीईओ बना देंगे, ब्रांड एम्बेसडर बना देंगे आप लोग को, मान लीजिए। चलिए, समझ में आ गया चिल्ड्रन? तो अगली क्लास में मैं आपको पढ़ाऊँगा सोर्सेज ऑफ डेटा में सेकेंडरी प्राइमरी कैसे इनको कलेक्ट करते हैं। बहुत ज्यादा अगेन नहीं लिखा चिल्ड्रन, बट अगर आपको बहुत ज्यादा पढ़ना हो तो स्टैटिस्टिक्स का सीबीएसई वाला batch 215 it runs on MWF. Okay, आप वो ज्वाइन अप कर सकते हैं, वो बहुत इन डेप्थ है, बहुत इन डेप्थ। बट अगेन आपके स्कूल में टेस्टिंग इतनी होगी नहीं, बट ज्ञान चाहिए, मैं तो बीच बीच में देता ही रहता हूँ, बट आप वो क्लास भी अटेंड कर सकते हैं। ओके, कोई क्वेरी है तो प्लीज आस्क चिल्ड्रन।
वो वो क्या?